सुप्रभात, मैं monica taliyan आज की वीडियो में Sathi Hath badhana जो ये आपकी कविता है, इस कविता का परिचय, कविता का सार और कविता की व्याख्या कराऊंगी। यह सभी कार्य मैंने लैपटॉप में पीडीएफ के रूप में बनाया हुआ है, तो आप अब मेरे लैपटॉप की स्क्रीन से ही यह सभी कार्य वीडियो के माध्यम से देखेंगे। आप चाहें तो अपनी वीडियो को पॉज करके उसको नोट डाउन कर सकते हैं। यदि आप शब्दों के उच्चारण को और जो इस पाठ में आपको समझाया गया है उसको अच्छे से समझना चाहते हैं तो वीडियो को आप ध्यान से सुनेंगे। Sathi Hath badhana कविता का परिचय। Sathi Hath badhana कविता में कवि ने मनुष्य को मिलजुल कर रहने तथा साथ मिलकर परिश्रम करने का आग्रह किया है। कवि कहता है कि साथ मिलकर काम करने से बड़े से बड़े काम भी आसानी से हो जाते हैं तथा आपस में भाईचारा बना रहता है। यह हमारी कविता का परिचय है। अब कविता का सार देख लीजिए। इस कविता में आपसी भाईचारे और परिश्रम के महत्व को स्वीकार किया गया है। यदि अकेला व्यक्ति काम करते हुए थक जाता है तो हमें उसका साथ देना है, उसकी हर हालत में सहायता करनी है। हमें नहीं भूलना चाहिए कि जब हम परिश्रम करने वालों ने साथ मिलकर कदम बढ़ाया तो रास्ते में आने वाली सारी मुसीबतें समाप्त होती चली गई। हमारे परिश्रम और हिम्मत के सामने तो सागर ने भी रास्ता छोड़ दिया और पर्वत ने शीश झुका लिया। हमने अपनी फौलादी भुजाओं से चट्टानों में से भी रास्ते बना दिए। हमारे भाग्य में ही परिश्रम करना लिखा है तो फिर हम इसे करने से क्यों घबराएं? पहले हम दूसरों के लिए मेहनत करते थे, आज हमें अपने लिए करनी चाहिए। हम सबके सुख दुख समान हैं। हमें नेक रास्ते पर चलते हुए अपनी मंजिल पर पहुंचना है। इसके लिए एक दूसरे का साथ देना जरूरी है। हम जानते हैं कि एक एक बूंद से समुद्र बनता है, एक एक रेत के कण के मिलने से विशाल रेगिस्तान का निर्माण हो सकता है, एक एक राई जुड़कर पहाड़ का निर्माण कर सकती है और हम भी एक एक इंसान मिलकर अपनी किस्मत बदल सकते हैं और उसे अपने बस में कर सकते हैं। अतः हमें उन्नति और विकास के पथ पर बढ़ने के लिए एक दूसरे का साथ देना चाहिए। इस प्रकार ये आपकी कविता का भाव है। अब आप कविता का अर्थ देखेंगे, जो व्याख्या होती है और उसमें आपके शब्दार्थ भी दिए हुए हैं।
ये आपकी पहली कुछ पंक्तियां हैं, आप चाहें तो इसका एक बार दोबारा वाचन कर लेंगे। साथी हाथ बढाना, एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना, साथी हाथ बढाना। हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीश झुकाया। फौलादी हैं सीने अपने, फौलादी हैं बाहें, हम चाहें तो चट्टानों में पैदा कर दें राहें। साथी हाथ बढाना, साथी हाथ बढाना। अब आप इसकी व्याख्या देख लीजिए और अपने शब्दार्थ देख लीजिए। ये आपकी इन पंक्तियों में शब्दार्थ आए हैं। साथी, दोस्त या मित्र, बोझ, भार, मेहनत वाला, परिश्रमी, कदम, कदम का यहाँ पर इन्होंने पद, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो रहे हैं, तो कदम का पद, सागर का समुद्र, यहाँ पर भी थोड़ी सी गलती है, शीश यानी सिर, पर्वत, पहाड़ या पर्वत, सीना, छाती, राह, रास्ता और पथ। ये आपका प्रसंग है। प्रसंग में आपको बताना होता है कि जो ये आपकी कविता की पंक्तियां हैं, इनको हम पद्यांश भी बोलते हैं, कहाँ से ली गई है, कौन इनके लेखक है और इन पंक्तियों का क्या भाव है। जैसे इन पंक्तियों का प्रसंग है कि प्रस्तुत काव्य पंक्तियां ब्रैकेट में पद्यांश लिखा है, हमारी पाठ्य पुस्तक gyan sagar से संकलित कविता साथी हाथ बढाना से ली गई है। इसके रचयिता साहिर लुधियानवी है। इन पंक्तियों में कवि ने मिलजुल कर काम करने वालों तथा मेहनती लोगों का गुणगान किया है। इस प्रकार आप इसके प्रसंग कर लेंगे। ये आपकी पंक्तियों की व्याख्या है, आप इसको वीडियो रोककर भी देख सकते हैं। मैं इसको फिर भी पढ़ देती हूँ ताकि आपको शब्दों का ज्ञान हो। कवि मानव जाति को संबोधित करते हुए कहता है कि हे मानव, अपने साथी की तरफ मित्रता का हाथ बढ़ाते हुए उसकी सहायता करनी चाहिए। जब वह काम करते हुए थक जाए तो तुम्हें उसकी सहायता करनी चाहिए। तुम जानते हो, हम लोग जब भी परिश्रम करते हुए आगे बढ़े हैं तो सागर ने भी हमारा रास्ता छोड़ दिया है, पर्वतों ने भी अपना शीश झुकाकर हार मान ली है। परिश्रम करते करते हमारी छाती और बाहें फौलाद जैसी मजबूत हो गई है। हम इन फौलादी बाहों के बल पर चट्टानों में भी रास्ते निकालने में समर्थ हैं। अर्थात अपनी मेहनत और बुलंद इरादों के सहारे बड़ी से बड़ी मुसीबत का भी सामना करते हुए उस पर विजय प्राप्त कर लेते हैं। कवि मानव को एक दूसरे का साथ देने के लिए कह रहा है।
ये आपकी दूसरे वाली पंक्तियां हैं। मेहनत अपने लेख की रेखा, मेहनत से क्या डरना, कल गैरों की खातिर की आज अपनी खातिर करना। अपना दुख भी एक है साथी, अपना सुख भी एक, अपनी मंजिल सच की मंजिल, अपना रास्ता नेक, Sathi Hath badhana, Sathi Hath badhana. ये आपके शब्दार्थ हैं, मेहनत, परिश्रम, लेख, भाग्य और किस्मत। यहाँ पर शेष शब्दार्थ है गैर, गैर होता है आपका अन्य और दूसरा। ये आपका पीडीएफ बनाने के बाद थोड़ा सा आ, कुछ कुछ गलतियां हुई हैं, उनको आप ध्यान दे लेंगे। गैर आपका शब्द है और जो ये आपका हाइफन है ये पहले लगना था, इसका अर्थ होता है अन्य या दूसरा। मंजिल, ध्येय, लक्ष्य, नेक, अच्छा और बढ़िया। प्रसंग, प्रसंग आपको पूरा ही लिखना है कि ये जो हमारी पंक्तियां हैं या पद्यांश है, हमारी जो पाठ्य पुस्तक है gyan sagar, उसके Sathi Hath badhana पाठ से ली गई है और इस कविता के लेखक साहिर लुधियानवी हैं। ये आपने जैसे अभी पहली पंक्तियों में देखा ऐसे ही लिखना है और जो इसमें विशेष होता है वो भी हम इसमें लिखते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर विशेष लिखा है कि इन पंक्तियों में कवि ने मेहनती लोगों के भाग्य, सुख दुख, मंजिल के बारे में बताया है। व्याख्या देख लीजिए। कवि कहता है कि हे मानव, लगता है मेहनत करना तो हमारे भाग्य में लिखा है, फिर हमें मेहनत करने से नहीं डरना चाहिए। कल तक हम दूसरों के लिए मेहनत कर रहे थे, पर आज हमें अपने लिए मेहनत करनी है। हमारे सुख और दुख में कोई अंतर नहीं है, बल्कि वे भी दोनों हम सबों के लिए समान हैं। हमारी जो मंजिल है वह हमें अपने सच्चाई और ईमानदारी के नेक रास्ते पर चलते हुए प्राप्त होगी। इसलिए हमें सच्चाई और नेकी, नेकी होती है आपकी भलाई, को साथ लेकर अपना जीवन लक्ष्य प्राप्त करना है। इसलिए हे मानव, एक दूसरे को साथ लेकर आगे बढ़ना है और हर हालत में एक दूसरे का साथ देना है। इस प्रकार ये आपकी दूसरी जो पंक्तियां हैं उनका भावार्थ या आप कहें व्याख्या हो जाएगी। आपके अंतिम पंक्तियां हैं, एक से एक मिले तो कतरा बन जाता है दरिया, एक से एक मिले तो जर्रा बन जाता है सहरा, एक से एक मिले तो राई बन सकती है पर्वत, एक से एक मिले तो इंसान बस में कर ले किस्मत, Sathi Hath badhana, Sathi Hath badhana. यह इन पंक्तियों के शब्दार्थ है। दरिया समुद्र, जर्रा यहाँ से आपका अलग हो जाएगा छोटा कण, सहरा रेगिस्तान, पर्वत पहाड़, किस्मत भाग्य।
प्रसंग आपको फिर वैसे ही करना है कि ये जो हमारा पद्यांश है या ये हमारी पंक्तियां हैं, ये हमारी पाठ्यपुस्तक gyan sagar के sathi hath badhana पाठ से ली गई हैं और इसके लेखक या आप कवि कह सकते हैं साहिर लुधियानवी जी हैं। और इन पंक्तियों में कवि ने बताया है कि छोटी-छोटी चीज़ों से मिलकर ही बड़ी चीज़ें बनती हैं। ये हमारी व्याख्या है कि कवि कहता है, हे मानव, तू शायद नहीं जानता कि एक बूंद पानी मिलकर ही विशाल समुद्र बनता है, एक एक मिट्टी का कण मिलकर ही बड़ा रेगिस्तान बनता है, एक एक कण मिलकर ही विशाल पर्वत बन जाता है। अतः हमें भी एक एक इंसान को अपने साथ जोड़कर अपनी मेहनत द्वारा अपने भाग्य को बस में कर लेना चाहिए। इसलिए किसी को अकेला छोड़ने के बजाय उसकी तरफ मित्रता का हाथ बढ़ाना चाहिए। इस प्रकार ये आपका sathi hath badhana जो कविता है, इसके शब्दार्थ, इसका भावार्थ, इस कविता का सार और इस कविता का परिचय आपका इस वीडियो में आपको प्राप्त होता है। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।